स्वाम लेकून आधे जैसे कि अथ स्वाक हम लोग के डिया की डिरेक्टर स्टेट एंट इंदर साथ मौजूद है आईए न से कुछ खुसुसी गुफटगू करते हैं स्वाम लेकुम सर, कैसे हैं आप, सर्थ क्या कहेंगे आजकल जैसे कि दिखा जाए तो बहुत जादा जो है वो सुसाइटीज बन रही हैं और जगा जगा पे जो है वो प्रॉटिंग करके एक तरसे कब्दा माफिया का राज हुआ है पूरे कराची पे तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे कोई आपने जैसे के आप स्टेटर एंफॉर्स्मेंट के डिरेक्टर हैं तो आप लोग ने कोई इ एक्षिन लेने के लिए इनके लिए बिस्मिल्ला रहा नहीं जब से मुझे तो के डिये पे जब से आया हुआ हूँ तो अलहम्दुल्ला अभी हमारे पिछले दोर में भी अपरेशन जितनी की थी लेंड माफिया और कब्दाखोरों के खिलाफ वो कामियाबी से जारी है इस में सबसे बड़ी मदद जो की है अनरबल सुपरिन कोड आफ पाकिस्तान ने जो हमारी मदद की है उसके बाद अलहम्दुला कराची में जितने भी ये सब पिछले दोर की बाद जो प्राब्लम हुए वो सब को पता है आप लोगों को भी पता होगा तो अभी अनरबल सुप एक्टिव हैं और सब ही काम करें और हम भी राद दिन काम करें उसे काफी फैदा हुआ है ताकि जो वजिर बल्द्यात है वो भी तक्रीमान आए दिनी ही यहां के विजिट करते रहते हैं मुक्तलिफ जगाओं पर जाके विजिट करते हैं तो इससे भी जो है और हमारे डार एक्टर जनर्न अब्दूल-कदीर मانگी भी जब से आये हैं तो हमें थोड़ा फिरी हंड्ट दिया है अचाहिक स्थीन वाatan काफी फैदा आपन ऑने डिपार्डरमेंट के हैं और के डियर डिपार्डरमेंटके की सर्विस उनकी है तो उसे भी काफी फरक हुआ है कि हमें बाकी तो सारे इदारे जितने भी है रेंजर्स है पाकिस्तान रेंजर्स है सिंध पुलीस है सभी आफिसर भी उनके सारे सारे जो है एक्टिव है अब अलहमदुला कहीं भी कोई प्रेशानी नहीं आ रही है नहीं त तो काफी साथी जो थे वो आफिसर जो है वो बिचारे शहीद हो गए इसी इसी डिपार्टमेंट से तो अब आलम्दला हमारी पुलीस पाकिस्तान रेंजर्स सबसे बड़ी बात है कि अनरबल सुपरीन कोड ने जब से जो है अपने आडरों को इंप्लीमेंट कराया है तो उस लोकल गवर्मनेंट ने हम्यारी काफी सपोर्ट की है जैसे मिशिनिर के मामले में तनखाओं के मामले में हर चीज में अब अलहर आपको रिजल्ट हाए तो अक्सर जो है ना हर जो एक लुए केडिक्री के लोग होते है तो अशर प्लॉट है उस पर जो है डबलिंग हो गई थे उनको तो बड़े यह नहीं को परिशानी होती है जो प्लॉट की डबलिंग हो रही थी फाइल की डबलिंग उस उसमें कि सदक जो है वह कमी लाए गई जो डबलिंग हो रही थी जो जिसको मशवर जमाना था चैना कटिंग उसी की वजह से तो अनरुबल सुपरिया उसकी मालकान बिचारे एफेक्टिव हो रहे हैं वो धिके मेरे पास रोज सो आदमी आते हैं अच्छा कबजे कराने वाले वो जाहरे वो बैठे हैं उनको असली जो मालक हैं ये दो नमरी काम वाले जो जाली उसमें बेच के चले गए वो बेच के अब उन्होंने भी तो देखें है कि देखे जाए तो इंक्रोश्मेंट में जो काफी दुकाने दोड़ी गई इसके लावा घर भी दोड़े जा रहे हैं तो जो घर दोड़े जा रहे उसमें जो लाका मकीन है उनकी का का सबकी यही कंपले नहीं है कि जी हमें यह तो विदाउट नोटिस हमारे गर तोड़ आप इसमें तो यह ही है ना कि जिनके घरों पे कपज़ा है असली मालिक तो वो बिचा रहे इतने सालू से प्रेशान है जो चैना काटिंग वाले लोगों बेगाए घर धुरायों पे घर अपने बना के दे दिये बग्हें कागजों के अज है तो वो कर रहे है जो जो गोट बने हुए हैं गोटों को जो मसमार किया जा रहा है आज भी ऐसे के गुल्षण ए मैमार एहसनाबाद जो हुआ है माँ पर नहां पर जो है वह इनक्षमेंट की जाने से जो है वह आपरेशन जा रही है आज भी तौह की अलागा में सारापा इतिजाज है कि जी हम है और ना तो शोड़ दियाए और हम जो है वो और शेष्या से यहां पर रह रहे हैंW einem और लिएम सब्सक्राइध पास और टोड़ फॉडू है उनका, उनका है, हमें पत्रौ में हमारा कहरत भी कोडिए तोड़े जारे हमारे रहे this is of photography प्थाडिकेंवाल नहीं है तो ये ऐसा नहीं है कि किसी को नोंटी सारी चीज ये फार्मिल्टी होती हैं लेकिन किया जोड़ी है और आपको मकम करने के लिएегда को करने के लिए तो मेडिया में भी वह चीजें हायलायिट हो देनर लेकिन इन समझता हूं कि कोई बेदारा ऐसे कारवाई करे कोई बेदारा ऐसे कारवाई नहीं और आज के दोर में क्यूंकि हमें सुप्रिन कोड में वो रपोर्ट जमाव करानी होती है तो अलम्दल्लाइ अब ऐसे प्यू बादिल जगाउं का उनको कहा गया था जो दुकानदार हो गए या जो ऐसे घड़ आपके इस में रेंज में आते हैं आपके इस में इस त्रिक्शन में आते हैं तो उनको अभी तक कुछ मतबादल जगह नहीं दी गई है अभी जमीन कराची की पहले तो पता ही नहीं ह जो हैं वो बिचारे 10-20 साल से वो प्रेशान है उनकी सरा चीज उस पे लगी हुई थी तो वो असली मालिक प्रेशान है कोई एक्स वायजेट तो वो प्रेशान है जो भी इंसाना उसकी पुरी जिन्दी की जमापुची वो घर होता है तो अच्छा वो उनका कोटों से भी चैना काटिंग वाला प्रेशान नहीं था तो अब अलहम्दुल्ला हमारे जितने भी मिनिस्टर हमारे सहिद गनी साहब वो एफेक्टिव हर चीज पे वो आते हैं पूछते हैं मीटिंग में पूछते हैं कि भाई किसी को तक असली मालकान को तकलिफ नहूँ आप खुद से नोटिस के झो हमाइक दुकाने जो मसमार कर दी किसी दुकांदार के ये भी कहाना था जी हमारी चूप है जो ग्रीन बैल या फूत बा जOSE काफिसट पीछे थी लेकिन उसके बहुता हमारी दुकाने मसमार का दी लहां यह हैं केम्सी या डीम्सी या कोश्बाइन की जो भी लोग आया तो उनके आ वसूल कर लिए तो उनके दुकाने नहीं मस्वार की हैं और हमाई दुकाने मस्वार कर दी गई है थी जैमाक कभी नहीं होता है जो consistent कर रहा हूं आथ युनिएस्टी रोड पे हसन इसकायर से शुरू किया तो मैंने उर्दू कालेज तक एक जितना जो जिसके ये प्रॉबलम था उको सब को एक जैसा देखा और सो आदमी के सामने मैं अलम्दला मुझे तो ये परवर्दिगार का इसान है आप भी थी तो और ये विटनिस है कि ह हमने कभी ये आज तक कामी नहीं किया है सब को हां तो सब से एक ही जैसा सुलोक होता है बलके मैं तो सब को हाथ जोड़ के कहता हूं कि भाई अपना सामान भी उठा लो हमें कोई आपसे नुक्सान करने का कोई मकसद नहीं है लेकिन उसके बाद आप देखें तो उसे आगे रखके वर्निंग्स उनको दे रहेते हैं कि आप काइंडली जो है अपनी जगे कम कर लें वो सारी चीजें जो है बहतर तरीके से मैं खुद चाला जाता हूं और अपनी निकरानी में तो ऐसा भी तक ट्रेंड नहीं है कि हम पैसे लेके किसी को ये फैसल्टेट करें व अपने सबी के आसानी भी पैदा करें जिसर्ट जैसे कि आज ही जो आपरेशन हो रहा है उसमें देखा गया कि काफी जो अलाका मकीर है वो सरापैत जाच चे दुकानदार भी कि जी उनको कोई नोटेसिं देगी गया और यह का गया है कि एक गंडे के अंदर अपनी जो दु जो है वो खुदी जोई साइड कर देगा ने तो एक घंडे के अंदर जो है उनके दुकाने और घर जो उनको मस्मा कर जाए जाएगा ने अजाए असल में लेने हम इतने दफार लोटेस बेजें कोई लेने के लिए तयार नहीं होता है न तो वो लेते ही नहीं नोटेस वह लोटीस नहीं मिला है लेकिन ऐसी चीज नहीं एक दो घंडे वाला इसाब होता है एक गंडे के अंदर खाली कर दें दो घंडे के लिए तो आगे जो फुट बाथ था और उस पे उनका जो कोरीडोर होता है उसको भी उन्होंने कवर किया हुआ है जो बिल्डिंग कांट्रोल स मेरी आँकों देखी भी ऐसी शॉप्स हैं या ऐसे घर है कि जो उनके ग्रीन बेल्ट या फुट पाथ जो है उसे जो है वो काफी फिट तक जो है वो दूर कर लिया और पीछे कर लिया लेकिन उसके बावजूद भी जो है वो आई दिन केम सी या डियम सी आवे बाले आते ह है इसमें जो है अब है तो फ्रडवाल स्वार पे जो जो कराची फूड अभी पहले गोल्ड़न फूड था भी कराची फूड के नाम से जो है बिलकुल कोने पर ड़ेड़ेपल वाला तो वहां निकलने कि एक गारी की सिग्ल नहीं है अलांकि डबल रोड है इतनी मोर्स है क उन्होंने अब क्या किया है कि बाहर जो है रोड पे अपने वो सब कुछ उनका मना बना हुआ है तो अब लोग बिचारे क्या करें लोग गाड़ी निकलने की जगह नहीं को इमर्जंसी में तो उनको कौन सी रहा दे इतना कह कह के कितनी दफ आपरेशन के उनमें कोई हा मकसद अपनी बिजनिस को लोगों पे अब कमा एक उसका अजाला जो हदार आदमी बह रहा है तो यह तो पासिबल नहीं है ना सर अभी तक सारी चीजें जो है उस पर इंप्रिमेंट होता जा रहा है काफी कमी आती आ रही है पर जो चार्ट पार्किंग है या पार्किंग माफिया इसमें जो है किसी हद तक कोई कमीन यही ना इनके पर एक्शन के लिया गया तब कि अगर आप पार्किंग करते हैं तो आपको यह परची यह देते हैं उस परची के पीछे लिखा होता है कि अपनी घारी जो है वो अपनी जिम्मेदारी पर खड़ी करें एट पार्क एट य पारे इनवाल हैं कि वो कोई रेस्पोंसिबिल्टी लेने को तयार नहीं है जो अब उसमें में क्या जवाब दू के बहुत नहीं मक्सद है अब वो हरा अधारा कहता है मेरी जो डेक्शन है उसका उसको जाता है हमारे पास तो अभी तक पार्किंग का मामला आया नहीं है के अभी तो हम उसके बारे में क्या कमेंट्स करें आप जैसे के अपने केडिये की डिरेक्टर स्टेट एंफोर्चमेंट मोहमद बारियल इंदर साब की गुफतबू सुनी इसी के साथ दीजिए जादत कैमरामें फाहिम शे के साथ अनुश्य आफ़ता आप चैनरवा का नहीं you are whenever you want easy to use and a simple interface giving you the best usability factor watch live streaming in HD quality world news making sure you in touch with the world and much more झाल झाल